जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक, अहमदाबाद से अगरतला तक, बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
सोयाबीन का दाम पिछले साल 10,000 रुपये प्रति क्विंटल को पार कर गया था। इस साल भी किसानों को सोयाबीन का रेट ऐसा ही रहने की उम्मीद है, इसलिए उन्होंने बिक्री की बजाय भंडार पर फोकस किया है। लेकिन क्या उनका अनुमान सही निकलने वाला है या फिर इस साल रेट में वृद्धि नहीं होगी? सोयाबीन के उत्पादन के मामले में मध्य प्रदेश के बाद महाराष्ट्र देश का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। प्रति हेक्टेयर उत्पादकता में ये सबसे आगे है, लेकिन किसानों को इस साल पहले जैसा दाम नहीं मिल रहा है। हालांकि जो दाम मिल रहा है वह न्यूनतम समर्थन मूल्य से अधिक ही है। साल 2021-22 के लिए सरकार ने सोयाबीन का MSP 3,950 रुपए क्विंटल तय किया है, जबकि अभी ये 6,000 रुपए तक का औसतन दाम चल रहा है। आखिरकार इस साल अब तक सोयाबीन के दाम में क्यों इजाफा नहीं हुआ है, जबकि खाद्य तेलों का दाम आसमान पर है? सोयाबीन महत्वपूर्ण दलहनी फसल है। दरअसल सरकार के कुछ अहम फैसलों की वजह से इस साल सोयाबीन के दाम में इजाफे की उम्मीद नहीं है। सरकार ने सालाना 20-20 लाख टन crude soybean oil और सूरजमुखी तेल के आयात पर सीमा शुल्क और agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर सेस को मार्च 2024 तक खत्म कर दिया है। वित्त मंत्रालय की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार सालाना 20 लाख टन कच्चे सोयाबीन और सूरजमुखी तेल पर वित्त वर्ष 2022-23 और 23-24 में आयात शुल्क नहीं लगाया जाएगा। इस निर्णय के साथ 5% प्रभावी सीमा शुल्क और उपकर को शून्य कर दिया जाएगा और वित्त वर्ष 2022-23 और 23-24 में कुल 80 लाख टन crude soybean oil और crude सूरजमुखी तेल की शुल्क मुक्त आयात की अनुमति दी जाएगी। वहीं जानकारों का मानना है कि पाम oil के export पर रोक हटाने के इंडोनेशिया के हाल के फैसले के साथ ही केंद्र सरकार के इन फैसलों से सोयाबीन की कीमतों में कमजोरी की आशंका बनती दिखाई दे रही थी। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो मध्य प्रदेश के जिलों में पिछले 15 दिन से लगातार हो रही वर्षा के कारण अब खरीफ सीजन की मुख्य फसल सोयाबीन समेत अन्य पर संकट मंडराने लगा है। ऐसे में माना जा रहा है कि अगर इस बार मानसून के चलते सोयाबीन की बुआई पर असर पड़ा तो उत्पादन प्रभावित हो सकता है और अगर उत्पादन प्रभावित हुआ तो कीमतों में तेजी बन सकती है। Bureau report, Market Times TV.
देश के हर छोटे बड़े दुकानदार, स्टोर मालिक को बिग ब्लिस देता है खुशियों के वो पल जिनका हक है आपको। बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।